जन्माष्टमी का त्यौहार आ गया है, ऐसे में लड्डू गोपाल के बहुत ही प्रिय mewa pak की रेसिपी आज मैं शेयर कर रही हूँ। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने किचन Archana kitchen captain में, और मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट अर्चना। mava pak बहुत ही ज़्यादा प्रिय है लड्डू गोपाल को, यानी कि हमारे कृष्ण कन्हैया को। तो आज mava pak की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसमें मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगी जिससे कि आपका mava pak जो है वो बिल्कुल दुकान की तरह, बिल्कुल बाज़ार की तरह बनकर तैयार होगी। ना ही एक भी mava pak आपकी बिखरेगी और ना ही कड़ा होगा, वो बिल्कुल भी वो हार्ड हो जाता है ना चाशनी से, वो भी नहीं होगा। तो आइए रेसिपी का स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। mava pak बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है बादाम, जिसे हम आलमंड कहते हैं। बड़े वाले जो बादाम आते हैं ना, वो वाले बादाम लिए मैंने आधी कटोरी। आधी कटोरी ली है मैंने किशमिश, आधी कटोरी ली है काजू, और उसी कटोरी से आधी कटोरी मैंने ली है मगज, या फिर जिसे हम मेलन सीड भी कहते हैं। ये आपको किसी भी पंसारी के दुकान में जहाँ आपको dryfruit मिलेगी वो आसानी से वहीं पे मिल जाएगी। इसके साथ ही लिए हैं मैंने नारियल। बहुत जगह इसे खोपरा कहते हैं, बहुत जगह इसे सूखी नारियल कहते हैं और बहुत जगह इसे गोला भी कहते हैं। तो यही सूखी नारियल जो होती है मैंने वही यूज़ किया है यहाँ पे। तो आधी नारियल को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर इस तरह से पीस लिया है। आप चाहें तो इसी तरीके से इसे ग्राइंडर में पीस लें और अगर नहीं तो आप इसे ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट भी कर सकते हैं। किसी भी सूरत में हमें यूज़ यही नारियल करना है, हमें डेसिकेटेड कोकोनट का यूज़ नहीं करना है। अब इसके साथ ही हम ले लेंगे यहाँ पे गोंद। मैंने यहाँ पे गोंद लिया है लगभग 30 ग्राम। एक छोटी चम्मच मैंने ली है यहाँ पे हरी इलायची का पाउडर, जिसे मैंने खुद घर पे बनाया है, और लगभग एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है पॉपी सीड्स, जिसे कि हम पोस्ता दाना कहते हैं, और साथ ही लिया चीनी और घी। अब एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई गर्म करने के बाद उसमें हम डाल लेंगे 4 बड़े चम्मच घी। घी को गर्म करना है हमें, पर ध्यान रखेंगे कि घी को बहुत ज़्यादा हीट नहीं करेंगे, क्योंकि हमें इसमें dryfruit को फ्राई करना है, dryfruit को भुनना है। तो बिल्कुल मीडियम से लो फ्लेम के ऊपर हमें सारे ड्राई फ्रूट्स को इसमें फ्राई कर लेना है। अब इसमें तब तक ही हमें भुनना है जब तक कि इसमें थोड़े थोड़े कलर होते हैं ना, बिल्कुल हल्की सी कलर आती है या फिर थोड़ी थोड़ी आवाज़ आनी शुरू हो जाए तो हम बादाम को निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं भुनना है। अब देख लीजिए, इसी तरीके से हम अब इसी घी में काजू डाल लेंगे और काजू को भी बिल्कुल हल्का भुनना है, रंग काजू का भी हमें चेंज नहीं करना है। कारण ये है कि अगर किसी भी चीज़ का, किसी भी dryfruit का कलर चेंज हो जाएगा तो वो कलर फिर हमारे मिठाई को ख़राब कर सकती है। अब क्या करेंगे हम, जो गोंद है, इसे भी हमें भून लेना है। तो गोंद को भी हमें सुनहरी ही भूनना है और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनना है। आप देखेंगे कि जैसे ही गोंद थोड़ी सी हीट पकड़ेगी, वैसे ही वो पॉपअप होना शुरू हो जाएगी। अपने साइज़ से दोगुनी जैसी ही होगी, इसे हमें निकाल लेना है। इसका भी कलर बिल्कुल चेंज नहीं होने देना। अब हम इसमें डाल लेंगे मगज़ या फिर मेलन सीड। इसे डालना है और इसे भी हमें भून लेना है। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने बाकी के ड्राई फ्रूट को भूना है। अब ये भी भून चुकी हैं, इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। थोड़ी सी मेलन सीड मैंने कढ़ाई में ही छोड़ दी है और उसी में मैंने डाल लिया है नारियल। जो नारियल हमने पीस कर रखा था वो डाल लिया है और किशमिश डाल ली है। अगर आपके पास किशमिश नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन किशमिश डालने से ये बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। अगर आपके पास मखाना हो तो आप मखाना भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें वो भी बहुत अच्छा लगता है। अब थोड़ा सा नारियल को भूनने के बाद हम इसमें डाल लेंगे पॉपी सीड, यानी कि पोस्ते के दाने। इन्हें भी हमें नारियल का भी कलर बिल्कुल यू चेंज नहीं होने देना है, बिल्कुल हल्के, बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भूनना है। अब इन सबको हमने भून लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम अभी फ़िलहाल गैस से हटा लेंगे। अब वापस से एक और पैन ले लेंगे हम, जिसमें हमने चीनी की चाशनी बनानी है। तो मैंने यहाँ पे लगभग 400 ग्राम चीनी लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीन, चीनी का कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जितनी चीनी ली है हमने, उतनी ही हमें पानी डालना है। 400 ग्राम हमने चीनी लिया है तो पानी भी हमें उसी अनुपात में डालना है। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। चीनी को हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसमें एक तार ना आ जाए, यानी कि पहले तो हमें चीनी को पिघलाना है और बाद में फिर एक तार की हमें इसकी चाशनी बनानी है। तो चीनी को हमने एक बार इस तरीके से मिक्स कर लिया है। अब आते हैं हम dryfruit को ग्राइंड करने के लिए। अब जिस ग्राइंडर में मैंने नारियल पीसा था उसी ग्राइंडर में हम बाकी के सारे ड्राई फ्रूट्स को पीस लेंगे। पहले हम बादाम और काजू को पीसेंगे। आप चाहें तो अलग-अलग भी पीस सकते हैं, पर मैं बादाम और काजू को एक ही साथ डालकर पीस रही हूँ क्योंकि ये दोनों एक को पीसने का समय लगभग सेम ही होता है, तो इसलिए मैं इन दोनों को एक साथ पीस रही हूँ। और देखिए मैंने पीस लिया है और हमें बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा जो रूखा रूखा होता है ना, थोड़े खड़े होते हैं ना, उस टाइप के पीसने हैं हमें इसे। अब उसी कढ़ाई में जिसमें हमने नारियल, किशमिश और पोस्ता डाला था, उसी में मैंने इसे भी डाल लिया है। अब हम इसमें पीस लेंगे मगज के बीज। मगज के बीज को भी इसी तरीके से पीस लेंगे और पीस कर कढ़ाई में डाल लेंगे। अब बिल्कुल आखिरी में हमने पीसना है गोंद। तो गोंद को चाहे तो आप बेलन की हेल्प से थोड़ा सा खुरदरा बस कर सकते हैं और चाहे तो इस तरीके से ग्राइंडर में डालकर एक बार चर्न कर लें, ये पिस जाएगी। इसको पीसने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है।
अब इन सबको एक बार अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है ताकि कोई भी चीज़ जो है वो लम्स ना, ना रहे। जैसे कि हमने गोंद को पीसा है तो गोंद को पीसने के बाद वो थोड़ी सी चिपचिपी हो जाती है। तो इन सबको अच्छी तरीके से मिलाकर हमने साइड कर दिया है। अब हम चाशनी को देख लेते हैं। चाशनी हमारी लगभग बनकर तैयार है। इसे चेक करने के लिए एक चम्मच लेंगे और चम्मच की हेल्प से हम इसे गिराएंगे तो हमें दिखेगा कि वो एक तार, देखिए आप देख सकते हैं कि कैसे एक तार बन रही है। यही वो जगह है जहां हमसे गलती होती है। मैंने यहाँ पे फ्लेम को ऑफ कर दिया है क्योंकि एक तार बन गई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल एक तार बन रही है ना चाशनी में। बस इतना ही हमें चाशनी पकाना है, इससे ज़्यादा भी नहीं और इससे कम भी नहीं। अगर इसे कम पकाएंगे तो हमारा जो मावा है वो बिखरने लगेगा और अगर इससे ज़्यादा पका लेंगे तो यानी कि अगर दो तार हो गई तो फिर हमारा पाक जो है वो टाइट हो जाएगा, यानी कि कड़क हो जाएगी। तो इसी समय हमने गैस को ऑफ़ करना है और अब जो हमने मावा पीस कर रखा है इसमें थोड़ा-थोड़ा चाशनी हमें मिक्स करना है। एक बार में बहुत ज़्यादा चाशनी नहीं डालना है, ध्यान रखेंगे थोड़ी-थोड़ी सी चाशनी इसमें डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। थोड़ी-थोड़ी चाशनी मिक्स करते करते आप देखेंगे कि एक साथ सारे मावे जो हैं वो मिक्स होने लगे। तो इस तरीके से उसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है हमें, ध्यान रखना है कि कोई लम्स ना बने। जब एक जगह पे सारे मावे इकट्ठे होने लगे कुछ इस तरीके के, तब हम इसे क्या करेंगे, एक थाली में निकालेंगे। तो थाली को पहले एक थोड़ी सी घी डालकर एक ब्रश से ग्रीस कर लेंगे या हाथों से भी ग्रीस कर सकते हैं। और अब हमने जो वो मावा पकाया है वो इसमें डाल लेंगे। ये देखिए मैं सारा मावा इसमें प्लेस कर दे रही हूँ और उसके बाद हम इसे फैलाएंगे। तो पहले इसे हम सारा डाल ले रहे हैं। मिश्रण को प्लेट में या किसी भी सांचे में डालने के बाद थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए हमें छोड़ देना है, क्योंकि अगर इसे हम गरम गरम में काटने की कोशिश करेंगे तो ये बिखर सकती है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। उसे होगा ये कि ठंडा होने के बाद ये प्लेट में अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी। और अब जब ये ठंडी हो चुकी है तब हम इसे अपने अनुसार जैसा भी हमको पसंद हो वैसा इसे शेप दे सकते हैं। ट्रायंगल शेप दें, बर्फ़ी नुमा शेप दें या फिर चौकोर शेप में काटें। मैं आज इसे चौकोर शेप में काट रही हूँ। आप अपने पसंद के हिसाब से इसे जैसा मन हो वैसा काट कर एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे चाहें तो चांदी के वर्क से भी सजा सकते हैं और चाहे तो कटे हुए ड्राई फ्रूट से भी इसे सजा सकते हैं। मैंने आज इसे सिर्फ पिस्ते की कतरन से सजाया है। ये देखिए मैंने इसे टुकड़ों में भी काट लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी अच्छी जमकर तैयार हुई है। एक भी टूटेगी नहीं, कहीं से भी अगर हम इसे उठाएंगे तो ये टूटेगी नहीं और बिखरेगी तो बिल्कुल भी नहीं। और इसका सॉफ्टनेस कितना है आप ये देख सकते हैं, बिल्कुल आराम से ये टूट रही है। ऐसा नहीं कि चाशनी डालने के बाद जो अक्सर होता है कि बहुत हार्ड हो जाती है, वैसा कुछ भी नहीं होगा।
ये गारंटी है कि अगर आप मेरे बताए हुए अनुपात से, मेरे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो आपका भी mava pak बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। आप देख सकते हैं कि कहीं भी टूटी नहीं है। मैं आपको एक और निकाल कर दिखाती हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। और इसकी मोटाई भी दिखा दूँ अगर, तो आप देख सकते हैं, ये देखिए नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपकी है और ना ही कहीं से झड़ रही है। ये देखिए, और इसका देखिए कितना मोटा है, बिल्कुल बर्फ़ी जैसा, जैसा मार्केट में हमें बनकर तैयार मिलता है बिल्कुल वैसा ही है। अब ये mava pak लड्डू गोपाल को भोग लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है, लेकिन अभी इसमें कुछ कमी है। कहते हैं ना, लड्डू गोपाल का कोई भी भोग हो तो बिना तुलसी के पत्ते के बिल्कुल अधूरा है। जी हाँ दोस्तों, लड्डू गोपाल का कोई भी भोग तुलसी पत्ते के बिना नहीं स्वीकार होता है, तो इसलिए मैंने इसमें डाल लिया है थोड़ा सा तुलसी का पत्ता। और अब ये संपूर्ण रूप से लड्डू गोपाल को प्रसाद लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इस जन्माष्टमी आप भी इसे अपने घरों पर ज़रूर बनाएं और लड्डू गोपाल को प्रसाद के रूप में ज़रूर चढ़ाएं। बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होती है। और उससे भी बड़ी बात यह है कि कृष्ण कन्हैया को, लड्डू गोपाल को ये बहुत पसंद है। तो इस जन्माष्टमी आप इसे ज़रूर बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बतलाएं। तो मैं मिलती हूँ इसी तरीके के एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye friends and take care.